हे एवरीवन, कैसे हो यार आप लोग? So this is the eleventh class of Vijay series. इसमें हम लोग क्या करते हैं कि डेली फाइव मिनट्स में टेन क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं और हमारा टारगेट है फाइनेस्ट टू थाउजेंड क्वेश्चंस को करना, ठीक है। तो इलेवेंथ लेक्चर है, इसका मतलब आपको समझ आ रहा होगा कि पहले दस लेक्चर्स हो चुके हैं। जो वो दो दस लेक्चर्स हुए हैं ना, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आपने नहीं किया है, जो भी आज नए हो, तो उसको जाके आप ज़रूर कर लेना यार, it's very important for your exam, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो आज का पहला क्वेश्चन है, the impurity percentage of seed is known as, ठीक है। एक इम्प्योरिटी परसेंटेज हम लोग सीड्स का निकालते हैं, हाँ, तो उसको क्या बोला जाता है? हाँ, तो the impurity percentage of seed जो है उसको डॉकेज बोला जाता है, इज़ नोन एज डॉकेज। क्या बोला जाता है? डॉकेज, ठीक। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, आ, इसी में एक आता है रियल वैल्यू ऑफ सीड निकालना। देखिए आजकल जो एग्जाम्स हो रहे हैं ना, उसमें क्या हो रहा है कि जैसे ए फोर के जो एग्जाम्स आ रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं एक बहुत ईजी है, अगर आपको पता है उसका फॉर्मूला तो बहुत ईजी हो जाता है, ऐसे थोड़ा टफ हो जाता है। तो वो क्या होता है कि एक फार्मूला बेस्ड आपको छोटा सा न्यूमेरिकल्स दे दे रहा है। हाँ, तो देखिए रियल वैल्यू ऑफ सीड निकालने के लिए मान लीजिए एग्जाम में आपको बोल दिया, तो आपको पता रहना चाहिए कि रियल वैल्यू ऑफ सीड का फॉर्मूला जो है वो purity percentage into germination percentage by hundred, ठीक है। तो ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए। ऐसे ऐसे मैं बहुत सारे फार्मूलाज करवाऊंगा, अप्रॉक्सीमेटली तीस चालीस। हमेशा क्वेश्चन इससे आ जा रहा है। जैसे आ, सार से क्वेश्चन आया था आपको, ठीक है, आपको याद होगा सार से क्वेश्चन आया है 2021 में, ठीक है। आपको एग्रीकल्चर इक्विपमेंट से क्वेश्चन आया है इफ़िशियंसी निकालने के लिए, इफ़िशियंसी का एक फार्मूला होता है, उससे क्वेश्चन आया है 2021 में। तो ये सब क्वेश्चन आपको मिस नहीं करने के लिए मैं आपको फाइनेस्ट 20 से 30, इवन 2022 में भी एक क्वेश्चन आया है Q equal to C I A करके, ठीक है। तो 20 से 30 या 30 से 35 मैं बहुत फाइनेस्ट फाइनेस्ट आपको फार्मूला लिखवा दूंगा उसको, ठीक है। तो उसको कर लेना। तो क्या है कि उसी का एक एग्जाम्पल है, तो जो करवा रहा हूँ वो आप करते जाओ, ठीक है। तो नेक्स्ट है the first seed testing laboratory. First seed testing lab कहाँ बना था? तो I A R I. I A R I में कब बना था? 1961 में। आई ए आर आई का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, ओके। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे which organism is regarded as queen of genetics.
आरआरबी एसओ का क्वेश्चन है, ठीक है। Which organism is regarded as queen of genetics, क्या नाम है उसका? डॉर्सोफीलिया मेलानोगैस्टर, डॉर्सोफीलिया मेलानोगैस्टर या जैस्टर जो भी पढ़ सकते हो आप, डॉर्सोफीलिया मेलानोगैस्टर, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आता है द कल्टीवेटेड बनाना, जो कल्टीवेटेड बनाना होता है ना वो ऑटो ट्राइप्लॉइड होता है। देखिए बहुत होता है, मोनोप्लॉइड होता है, हाँ ठीक है, ड्यूप्लॉइड होता है, कुछ चीज़ें कुछ क्रॉप्स ट्रिप्लॉइड होते हैं, ठीक है। तो उसी में कल्टीवेटेड बनाना जो है ना वो क्या होता है, ऑटो ट्रिप्लॉइड, याद रखना है आपको। और एक होता है ट्रिटिकले। ट्रिटिकले क्या है? Triticale is man made cereal, आप इसको इसके बारे में पढ़े होंगे। ट्रिटिकल क्या है? Is a man made cereal, वो हेक्साप्लॉइड होता है, ठीक है। तो कल्टीवेटेड बनाना क्या होता है? ऑटोट्रिप्लॉइड, और ट्रिटिकल जो कि मैन मेड सीरियल्स है वो क्या होता है? वो हेक्साप्लॉइड होता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the source of reduced height genes used in wheat breeding. Wheat breeding में कौन सा जीन हाइट रिड्यूस करने के लिए इंपॉर्टेंट सोर्स है? आपको पता होगा नॉरिन टेन इसका नाम है, पर मैं ये क्वेश्चन इसलिए दिया हूँ क्योंकि नॉरिन टेन तो एग्जाम में आया ही आया है। एक और इसका नाम होता है और एक और जीन है जो कि रिड्यूस हाइट के लिए आ, काम में आता है, वो है टॉम थंब, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए क्योंकि क्या नॉरिन टेन तो एग्जाम में पूछ दिया है, हो सकता है वो कुछ डिफरेंट करके टॉम थंब के बारे में पूछते, तो ये आपको पता रहना चाहिए कौन कौन सा है, नॉरिन टेन और टॉम थंब। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इफेक्टिव गैमेटोसाइट्स फॉर क्रॉप, ठीक है। कुछ गैमेटोसाइट्स होते हैं क्रॉप्स के लिए, हाँ, जो गैमेट्स को मारने के काम में आते हैं, ठीक है। तो राइस के लिए इफेक्टिव गैमेटोसाइट्स क्या है? Sodium methyl arsenate, zinc methyl arsenate, ठीक है। उसी तरह वीट के लिए भी होगा गैमेटोसाइट्स, तो वो है मैलिक हाइड्राजाइड और इथरल हाइड्राजाइड। देखिए ऐसे ऐसे कुकुरबिट्स के लिए भी होते हैं, हाँ, ऐसे ऐसे अनियन के लिए भी होते हैं, बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो ये सबको आपको देखना है, ठीक है। अगर नहीं देखोगे तो मैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट में करवा ही दूंगा, पर आप ऐसा नहीं कि राइस का मैं बता दिया, वीट का बता दिया, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये तो होना ही चाहिए। बाकी भी चीज़ों का आप देखते रहना, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, हाँ नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लॉस और डिक्रीज इन विगर और fitness as a result of inbreeding. Bar bar breeding, bar bar breeding करने से क्या होता है, विगर और फिटनेस में लॉस आने लगता है क्रॉप्स के, और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन, ठीक है। Inbreeding depression, inbreeding depression क्या है, it's a loss और decrease in vigour and fitness as a result of inbreeding, ठीक है। अब इनब्रीडिंग डिप्रेशन जो होता है वो बहुत तरह का होता है। कुछ इनब्रीडिंग, कुछ क्या होता है, कुछ हाई इनब्रीडिंग डिप्रेशन होता है, कुछ मॉडरेट होता है, किसी में लो होता है, किसी में होता ही नहीं है, ठीक है। तो हाई इनब्रीडिंग डिप्रेशन किस में किस में होता है, अल्फा अल्फा एंड कैरेट। देखो अल हाई ज़रूरी है और नो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हाई किस में किस में होता है? अल्फा अल्फा एंड कैरेट। फिर नो इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या किस में होता है? सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स में। अब मॉडरेट और लो भी देख लेते हैं। मॉडरेट किस में होता है? मॉडरेट होता है मेज़, सोरघम और बाजरा में। लो इनब्रीडिंग डिप्रेशन किस में होता है? अनियन, कुकुरबिट्स और सनफ्लावर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे superiority of F one hybrids over both of its parents, ठीक है। अब मान लीजिए एक्स एक पेरेंट है, इसके वाई के साथ क्रॉस होता है, ठीक है, एक्स का वाई के साथ क्रॉस होता है, तो ये जो आपको बनेगा ना एक्स वाई, ये होता है एफ वन, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कि superiority of F one hybrids, इस हाइब्रिड्स का ये जो है इसका superiority over both of its parents, इससे भी अच्छा है, इससे भी अच्छा है, इसका जो क्वालिटी है वो दोनों पेरेंट्स से अच्छा है। ऐसे सिचुएशन को क्या बोलते हैं? It's called heterosis. ये ए फोर ट्वेंटी ट्वेंटी में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको समझ आया ये क्या बोल रहा है? Superiority of F one hybrids over both of its parents. Both of its parents से अगर आपका हाइब्रिड आपका जो बना दोनों से, आप जो बने, आप अगर सुपीरियर हो अपने पेरेंट्स से तो उसको आप कहोगे हेट्रोसिस, ठीक है। चलिए थैंक यू.